अब देखिए कि निष्पक्ष सुनवाई क्या होता है, यानी कि Fair Trial क्या होता है। तो Fair Trial ये होता है कि जैसे कि मान लीजिए कि जिनके ऊपर आरोप लगा हुआ है और जिन्होंने उसके ऊपर आरोप लगाया, दोनों का, दोनों की पहले अच्छे से बात जो है सुनी जाती है, दोनों की जो एविडेंस है उसको अच्छे से देखा जाता है, जो भी फैक्ट्स हैं उसको चेक किया जाता है और उसके आधार पर जज ये डिसाइड करता है कि किसको कौन सा सज़ा देना है। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि अगर कोई आरोपी है, आरोपी के नाम से जैसे जाएगा और जज उसको तुरंत फैसला सुना देगा, ऐसा नहीं है। जज उसकी भी बात सुनेगा, अगर वो मान लीजिए गिल्टी है तो उसको भी मौका देगा कि उसकी भी बात वो सुने और उसके बाद उसकी भी जो एविडेंस कलेक्ट करने के जो रूल्स हैं उसको करने का मौका मिले, उनकी भी जो राइट्स हैं उसको भी ध्यान में रखकर जो है वो जज कोई भी फैसला जो है वो लेता है। तो ये Fair Trial यानी कि जो निष्पक्ष सुनवाई है वो जज वहाँ पे करने का प्रयास करता है। हालांकि इसका जो मेन उद्देश्य है वो है क्या? इसका मेन उद्देश्य यही है कि फैसला हो, उसकी जो प्रिंसिपल्स हैं Justice के, उसको अच्छे से बनाए रखा जा सके, सुरक्षित रखा जाए और जो भी इंडिविजुअल राइट्स होते हैं लोगों के वो भी प्रोटेक्टेड रहें और साथ ही साथ जो पब्लिक है उनका भी विश्वास कोर्ट पर बना रहे। इसीलिए जो Fair Trial है वो हमेशा चलाई जाती है कोर्ट में, भले वो किसी तरह का दोषी है लेकिन उसको भी पूरा पूरा मौका दिया जाता है अपने आप को बेगुनाह साबित करने के लिए। जैसा कि आप सभी जानते हैं, अजमल कसाब के केस में भी ये चीज़ आपको देखने को मिला होगा कि वहाँ पर भी Fair Trial जो है काफ़ी ज़्यादा चला था, जो कि मुंबई हत्याकांड में जो अजमल कसाब है वो पकड़ा गया था। तो भले उसने सब कुछ किया, वो गन फायर किया, लोगों की जान लिया, लेकिन तुरंत कोर्ट में पहुंचने के बाद ऐसा नहीं है कि जो हमारे जजेस थे वो देखते के साथ उनको तुरंत ये फैसला दे दिए कि इसको फांसी पे चढ़ा दो, बल्कि उसको भी मौका दिया कि आप अपने आप को साबित करो कि आप निर्दोष हो, आप ये गुनाह नहीं किए हो। उसको भी एविडेंस कलेक्ट करने के लिए या अपनी बात रखने के लिए पूरा पूरा मौका दिया गया था। तो ये IndianConstitution की एक बहुत बड़ी खूबी है कि Fair Trial जो है वो चलाई गई ताकि वो भी अपने आप को निर्दोष साबित करने के लिए पूरा पूरा कोशिश करे। और ऐसा क्यों? क्योंकि जो हमारा IndianConstitution है वो इंडिविजुअल राइट्स को प्रोटेक्ट करता है। राइट टू लाइफ जो आर्टिकल 21 के अंडर आता है उसको पूरी तरह से ध्यान में रखते हुए इस काम को करती है।